नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर एमएलसी केदार पांडे को लेकर सामने आ रही है, जहां पर गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में उनका निधन हो गया। आपको बताते चले कि एक शिक्षा जगत की अपूर्णीय क्षति है, जहां पर केदार पांडे ने अपनी अंतिम सांसें मेदांता अस्पताल में ली। कई दिनों से वो इस अस्पताल में इलाजरत थे और इलाज के दौरान उनका निधन हो गया है। दरअसल इस वक्त की बड़ी खबर बिहार से है, जहां विधान परिषद के सदस्य और बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष केदार पांडे का निधन हो चुका है। बिहार के कद्दावर वामपंथी नेता केदार पांडे का निधन गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में हुआ है। MLC Kedar Pandey heart attack आने के बाद से गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में भर्ती थे, जहां उनका इलाज चल रहा था। इलाज के दौरान ही उन्होंने सोमवार को दम तोड़ दिया है। बताते चले, केदार पांडे के निधन को बिहार के शिक्षा जगत के लिए अपूर्णीय क्षति माना जा रहा है। दरअसल केदार पांडे बिहार के वामदल के एक स्तंभ माने जाते थे। मूल रूप से बलिया उत्तर प्रदेश के रहने वाले केदार पांडे बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ से ही जुड़े हुए थे। इसके अलावा वो बिहार के विभिन्न अलग-अलग संस्थाओं में भी काम कर चुके थे। शिक्षकों के हित की बात को वो सड़क से सदन तक उठाने के लिए जाने जाते थे। केदार पांडे को बिहार में शिक्षकों के हित के लिए काम करने वालों में सबसे बड़ी बड़ी आवाज मानी जाती थी। उनके निधन पर विभिन्न दलों, संगठनों और मंच से जुड़े लोगों ने शोक प्रकट करते हुए अपनी संवेदना जाहिर की है। बात करें अगर, अगर उनके सामाजिक एवं राजनीतिक गतिविधियों की, तो हिंदी साहित्य सम्मेलन सिवान के सचिव पद पर रह चुके हैं। भोजपुरी साहित्य सम्मेलन सिवान के सचिव पद पर भी वो रह चुके हैं। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के वो महासचिव पद पर रह चुके हैं। भारत सोवियत मंत्री संघ, भार-, भारत जर्मन मंत्री संघ के सदस्य रह चुके हैं। साइंस फॉर सोसाइटी के संरक्षक सदस्य भी रह चुके हैं। अखिल भारतीय माध्यमिक शिक्षक महासंघ एवं अन्य अनेक सामाजिक सांस्कृतिक संस्थाओं में वो पदाधिकारी के पद पर रह चुके हैं। कार्यकारी अध्यक्ष अखिल भारतीय भोजपुरी साहित्य सम्मेलन patna के रह चुके हैं। भारतीय जननाट्य संघ यानी इप्टा के पूर्व राज्य उपाध्यक्ष थे वो। बिहार प्रगतिशील लेखक संघ में पदाधिकारी रह चुके हैं। संप्रति बिहार विधान परिषद की 7 मई 2002 से अधावधि सदस्य एवं परिषद की निवेदन समिति के अध्यक्ष रह चुके हैं। उन्होंने कई नाटकों में भी काम किया है, जिनमें हिंदी और भोजपुरी के कई नाटक शामिल है। कई पुस्तकों को भी उन्होंने लिखा है। तो ये विशिष्ट उपलब्धि रह चुकी है केदार पांडे की। केदार पांडे ने शिक्षा के जगत में कई उपलब्धियों को हासिल किया है और शिक्षा के जगत में एक अपूर्णीय क्षति है कि अब केदार पांडे इस दुनिया में नहीं रहे। वो कद्दावर वाम वामपंथी नेता माने जाते रहे हैं। गुड़गांव के मेदांता अस्पताल में हार्ट अटैक आने के बाद वो भर्ती थे और कई दिनों से इलाजरत थे। इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई, जिसके बाद उन्होंने अपनी अंतिम सांसें मेदांता अस्पताल में ली है। बिहार के लिए अपूर्णीय क्षति है, शिक्षा जगत के लिए अपूर्णीय क्षति है। तो केदार पांडे को लेकर इस बड़ी अपडेट में फिलहाल इतना ही है। ना कई खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।